नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ आपके बच्चों का वज़न हेल्दी तरीके से बढ़ाने वाली सबसे आसान रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और इसे आप आठ महीने से ऊपर के बच्चों को लंच या डिनर में बनाकर दे सकते हैं। और आज इस रेसिपी को हम पनीर के साथ बनाएंगे। तो पनीर हड्डियों को मजबूत बनाने, इम्यूनिटी बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है और पनीर में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, प्रोटीन की भरपूर मात्रा होती है जो बच्चों के लिए काफ़ी लाभदायक है। तो फिर आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। और इस हेल्दी फूड को बनाने के लिए देखिए मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है। अब इसमें हम डाल देंगे सबसे पहले एक छोटा चम्मच घी और इसे हल्का सा गर्म होने देंगे। तो ये देखिए घी गर्म हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक पिंच के लगभग राई के दाने और इसे घी के साथ में मिक्स करते हुए भून लेंगे चार से पाँच सेकंड के लिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। और राई के दाने जैसे ही हल्के से चटक जाएंगे तब इसमें हम मिलाएंगे दो छोटे चम्मच सूजी। तो आप बारीक वाली या मोटी वाली किसी भी तरह की सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। डाल देंगे इसे भी कढ़ाई में और इसे घी और राई के साथ में मिक्स करते हुए भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए सूजी को मैंने हल्का सा भून लिया है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। तो इसी समय पर अब इसमें हम मिला देंगे एक गिलास के लगभग पानी और पानी मिलाते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे। तो ये देखिए पानी मैंने डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे एक बार इसे बिल्कुल लम्प्स फ्री होने तक और इसमें हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे। तो ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। एक बार हम इसमें चम्मच चला देते हैं और अब इसमें हम मिला देंगे एक पिंच के लगभग नमक। तो इसे हम डाल देंगे कढ़ाई में। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच ड्राई फ्रूट पाउडर। तो इसे बनाने की रेसिपी आप मेरे पिछले वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक छोटा टुकड़ा पनीर का लिया है, ये देखिए, तो मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो इसे हाथों की हेल्प से मैश भी कर सकते हैं। इसे भी हम डाल देंगे कढ़ाई में और सभी चीज़ों को एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा तब इसका हम ढक्कन लगा देंगे और इसे पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर, और बीच में चम्मच चलाकर इसे चेक कर लेंगे। तो इसे पकाते हुए मुझे तीन मिनट हो गए हैं। ये देखिए बीच में चम्मच चलाकर मैंने इसे एक दो बार चेक कर लिया था और अभी हमारी हेल्दी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है छोटे बच्चों के लिए। तो इससे ज़्यादा हम इसे और नहीं पकाएंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने के बाद आप इसे अपने बच्चों को सर्व कर सकते हैं। तो फूड अब सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है और अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। और ये लीजिए बनकर तैयार है बहुत ही कम समय में आसानी से झटपट से बनकर तैयार होने वाली हेल्दी रेसिपी, जिसे आप बच्चों को लंच या डिनर में बनाकर दे सकते हैं।
और इस रेसिपी को आप सप्ताह में दो से तीन बार बनाकर अपने बच्चों को खिला सकते हैं और यकीन मानिए ये रेसिपी आपके बच्चों को स्वाद में काफ़ी पसंद आने वाली है। तो एक बार आप इसे अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई healthy and tasty baby food recipe के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।